तो आज हम डिस्कस करेंगे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म इंस्टाग्राम के ऊपर। इंस्टाग्राम जो है इस साल बहुत ही पॉपुलर हो चुका है, सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है। तो इसके थ्रू आप कैसे एक फॉर्चून कर सकते हो, कैसे फॉर्चून कमा सकते हो, कैसे अपना जो अकाउंट है उसको अच्छे से मोनेटाइज कर सकते हो, उस पर हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले इंस्टाग्राम है क्या? तो इंस्टाग्राम एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जहां आप फ़ोटोज़ और वीडियो शेयर कर सकते हो। इसमें जो है कोई भी बंदा थर्टीन ईयर्स ऑफ एज से लेके काफ़ी जो सिक्सटी फाइव प्लस तक है एज ग्रुप, उस वो सारे लोग अपना अकाउंट बना सकते हैं। तो जनरली आपने इस पे देखे होंगे शॉर्ट फॉर्म के वीडियोस जिसे हम रील्स कहते हैं। आप देख सकते हो रील्स इस तरह के होते हैं, उस तरह के वीडियोस आप शेयर कर सकते हो। साथ ही साथ इसमें आप फ़ोटोज़ शेयर कर सकते हो। तो बेसिकली ये सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है ओवरऑल। इसमें जो वीडियो कंटेंट है वो आप एक मिनट तक का मिनिमम वीडियो आप पोस्ट कर सकते हो। साथ ही साथ जो रील्स बनाते हैं शॉर्ट फॉर्म वीडियो, वो 90 सेकंड्स के हो, हो सकते हैं। तो 60 से लेकर 90 सेकंड्स तक के वीडियोस इसमें आप पोस्ट करते हो। तो अगर हम बात करें डिजिटल स्टैटिस्टिक्स की, तो इंस्टाग्राम जो है सबसे ज़्यादा पॉपुलर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म बन चुका है इंडिया में। आप देख सकते हो जो ग्लोबल इंटरनेट की यूसेज रिपोर्ट है, तो इंस्टाग्राम ने नंबर वन पोजीशन हासिल किया। उसके बाद जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है वो व्हाट्सएप है। लोग इंस्टाग्राम का जो रील्स है, जो फ़ोटोज़ है, उसे भी व्हाट्सएप के थ्रू शेयर करते हैं। और फेसबुक देखिए थर्ड नंबर पे आ चुका है। हालांकि फेसबुक जो कंपनी है उसने इंस्टाग्राम को बाय कर लिया है। और उसके बाद सारे आप देख सकते हो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म यहाँ पे आपको दिख रहे हैं। तो इंस्टाग्राम पे जो एवरेज जो डेटा, अगर आप ये पूरा रिपोर्ट पढ़ेंगे तो एक आदमी छः से लेके आठ घंटे तक अपने स्पेंड कर देता है इंस्टाग्राम के ऊपर, फ़ोटोज़ देखते देखते, रील देखते देखते। यहाँ पे स्पेसिफिकली हम इंस्टाग्राम की बात कर रहे हैं, अभी हम यूट्यूब या उसके अलावा जो प्लेटफॉर्म है उस पर हम नहीं बात कर रहे हैं। तो इंस्टाग्राम ही हमारा मेन फोकस है। अब बात करें अगर आपको मोनेटाइज करना है इंस्टाग्राम को, तो आपको चाहिए क्या क्या। सबसे पहले जब आप इस पे अकाउंट बनाते हो तो आप देख सकते हो कुछ इस तरह से आपको अकाउंट दिखता है जहाँ पे आप फ़ोटोज़ वीडियोज़ पोस्ट करते हो। तो आपको बेसिकली एक फ़ैन बेस क्रिएट करना है, यानी जो आपका फॉलोअर जो आपके फॉलोअर्स हैं वो आपको पसंद कर रहे हैं, वो आपकी वीडियोस को लाइक कर रहे हैं, आपको फॉलो कर रहे हैं, तो वो फ़ैन बेस आपको क्रिएट करना है। साथ ही साथ जो फ़ैन बेस आप क्रिएट कर रहे हो वो आपके साथ हमेशा इंगेज होने चाहिए, या तो आपकी फ़ोटोज़ वीडियोस को लाइक कर रहे हैं, शेयर या कमेंट कर रहे हो, तो ये चीज़ आपको बहुत मैंडेटरी है इंस्टाग्राम के ऊपर। साथ ही साथ इंस्टाग्राम काम कैसे करता है, एक फ़्लो देख लेते हैं कैसे जो पैसे आप कमाते हो वो किसके थ्रू आप कर सकते हो। तो जैसे कि आप फ़ोटोज़ या वीडियोस पोस्ट करते हो, पब्लिक प्रोफाइल से, तो वो जो है आपके जो फॉलोअर नहीं भी होते हैं उन तक पहुंचती है वीडियो उसके एल्गोरिदम के थ्रू, इंस्टाग्राम के एल्गोरिदम के थ्रू। वो उस पोस्ट या वीडियो को देखते हैं, अगर उनसे जो मैच करता है, जो वो चीज़ें देखना चाह रहे हैं, चाहे एंटरटेनमेंट के पर्पज़ से, चाहे वो प्रोडक्ट रिव्यूज़ ही क्यों ना ढूंढ रहे हो, तो उसको देखते हुए वो आपको फिर फॉलो करेंगे या तो आपके वीडियोस को शेयर करेंगे। साथ ही साथ अगर आप कोई प्रोडक्ट देख रहे हो या प्रोडक्ट के बारे में उसमें जानकारी दे रहे हो या उसमें आपने जो लिंक शेयर किया, तो फिर कॉल टू एक्शन आता है जहाँ पे वो उस लिंक के थ्रू या वेबसाइट पे विजिट करेंगे या आपको डायरेक्टली मेल के थ्रू कांटेक्ट कर करेंगे और फिर जो है आपका परचेज़ होगा। तो ये जो फ्लो है बेसिकली कैसे काम करता है इंस्टाग्राम का, कैसे आप जो मोनेटाइजेशन करते हो वो इस तरह से है। अब आपको इंस्टाग्राम पे चाहिए क्या क्या, तो इंस्टाग्राम जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, जानते हो कि उसमें आप फ़ोटोज़ और वीडियो शेयर करते हो, साथ ही साथ उस फ़ोटोज़ वीडियोज़ को जो लोग शेयर करते हो उसमें हैशटैग्स डालते हैं। हैशटैग्स बेसिकली जो है इस पर वो यूज़ करते हैं। हैशटैग से क्या है, आपका फ़ोटोज़ वीडियोज़ को आइडेंटिफाई करना आसान हो जाता है। किसी को भी कुछ ढूंढना हो तो वो हैशटैग और जो स्पेसिफिक वर्ड्स है उसको लिख के अगर सर्च बॉक्स में टाइप करता है तो उससे रिलेटेड कंटेंट वो आसानी से ढूंढ सकता है, क्योंकि मिलियंस ऑफ लोग हैं इंस्टाग्राम पे जो अपनी वीडियोस को शेयर करते हैं, तो सबको ढूंढा नहीं जा सकता। तो जो हैशटैग होता है, जो कीवर्ड्स होते हैं, जो ट्रेंड करता है, वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हमेशा दिखाते हैं उस वर्ड को हैश जो सिंबल है उसके थ्रू। तो लगभग लगभग जब आप प्रोफाइल क्रिएट करते हो, जो भी फोटोज़ और वीडियोस डाल रहे हो, तो कम से कम 10 से 15 हैशटैग्स आप यूज़ करें जो आपसे रिलेटेड हो। मान लो अगर आप कोई प्रोडक्ट वीडियो बना रहे हो या आप फैशन से रिलेटेड बना रहे हो, तो जो आप कीवर्ड यूज़ करोगे हैश के साथ वो उस कंटेंट से रिलेटेड होना चाहिए। अगर आप डांस के वीडियोस बना रहे हो तो हैशटैग डांस, स्पेसिफिक लोकेशन, उस तरह से ये हम लेटर ऑन डिस्कस कभी करेंगे। उसके साथ साथ आपका जो प्रोफाइल है उस पर एक अच्छा बायो होना चाहिए, जो आप अपने प्रोफाइल के बारे में अपना डिस्क्रिप्शन देते हो, ताकि लोगों को पता चल पाए आप बेसिकली किस चीज़ के लिए आप किस कैसा कंटेंट बनाते हो। साथ ही साथ आपको हमेशा रेगुलर होना पड़ेगा। अगर आप किसी भी चीज़ को करना चाह रहे हो तो, तो आप बीच में अगर ब्रेक ले रहे हो तो यूज़र का कनेक्ट आपके साथ टूट जाता है। तो आपको हमेशा कांस्टेंट रहना पड़ेगा, चाहे आप हफ्ते में दो ही बार क्यों ना पोस्ट करो फ़ोटोज़ वीडियोज़, आपको उस हिसाब से अपना कंटेंट हमेशा पोस्ट करना पड़ेगा। आपको डेली करने का ज़रूरत नहीं है, पर जो भी चीज़ें हैं, अगर आप प्रोडक्ट रिव्यू बना रहे हो या फैशन से रिलेटेड बना रहे हो, तो आपको कम से कम दो वीडियोस दो फ़ोटोज़ इस तरह से, मतलब हफ्ते में दो बार आपको करना ही करना चाहिए।
फिर आपका जो कंटेंट होता है वो एकदम क्वालिटी कंटेंट होना चाहिए। ज़्यादातर जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है उसमें क्रिंज कंटेंट आप देखते हो जो कि यूजलेस होते हैं, एंटरटेनमेंट के पर्पज़ से लोग डाल देते हैं मीम्स और ये सब। ज़्यादातर लोग मीम्स देखते हैं, लेकिन उस मीम्स चैनल और एंटरटेनमेंट की जो क्लिप्स होती है उसको आप मोनेटाइज जल्दी कर नहीं सकते हो। तो आपको जो कंटेंट बनाना पड़ेगा इंस्टाग्राम पे वो किसी ना किसी प्रोडक्ट या सर्विस से रिलेटेड होना चाहिए, प्रोडक्ट या सर्विस से रिलेटेड, तभी आप उसको अच्छे से मोनेटाइज कर पाओगे, तभी आपको लोग ब्रांड के लिए अप्रोच कर सकता है। अदरवाइज आपको लोग फिर खाली एंटरटेनमेंट पर्पज़ के लिए देख के लिए निकल जाएंगे और वो उसमें कोई खास बेनिफिट आपको होगा नहीं। तो हमेशा याद रखिए जो प्रोडक्ट और सर्विस से रिलेटेड आप बना रहे हो क्वालिटी कंटेंट। कोई बात नहीं अगर आप फ़ोन से ही बना रहे हो या आपके पास उतना एडिटिंग स्किल्स नहीं है, लेकिन आप हमेशा कोशिश करें कि आप यूज़र को एक वैल्यू प्रोवाइड कर रहे हो, तो ये आपको बहुत ज़रूरी है। साथ ही साथ अगर आप इंस्टाग्राम पे कंटेंट क्रिएटर हो तो आपको जितने दूसरे क्रिएटर्स हैं उनके साथ आपको एक रिलेशनशिप बिल्ड करना चाहिए। आजकल आप देख ही रहे हो ट्रेंड है जो है पॉडकास्ट का है, पॉडकास्ट में लोग एक दूसरे का इंटरव्यू लेते हैं। तो अगर आप किसी और भी क्रिएटर्स को जानते हो, भले ही वो छोटे मोटे क्रिएटर्स हो, तो मिल के साथ में आप कुछ कोलैबोरेट करो ताकि आप एक दूसरे के यूज़र को भी आप दिखा पाओ कि चीज़ें हैं क्या, कोलैबोरेशन से होगा क्या, आपको और ज़्यादा लोग जानेंगे। और हो सकता है अगर आप सेम फील्ड के सेम जॉनर के अगर आप क्रिएटर हो तो आपको एक दूसरे के यूज़र बेस से भी आपको फ़ायदा मिल सकता है और मैक्सिमम रीच आपको मिल सकती है। अब बात करें कि आप इंस्टाग्राम से कैसे मोनेटाइज कर सकते हो, तो ये सारे कुछ प्लेटफॉर्म्स हैं जिसके थ्रू आप मोनेटाइज कर सकते हो। सबसे पहले तो एफिलिएट मार्केटिंग। एफिलिएट मार्केटिंग होता क्या है, चाहे आप अमेज़ॉन पे साइन अप कर लो या फ्लिपकार्ट पे साइन अप कर लो, तो इसके थ्रू आप जो है आपको लिंक प्रोवाइड कर देते हैं। अगर आपका कोई प्रोडक्ट एंड सर्विस है, उस लिंक को आप अपने फ़ोटोज़ या वीडियोज़ के पे शेयर करते हो और जब कोई यूज़र इस लिंक से परचेज़ करता है तो आपको कमीशन मिलता है, कमीशन आपको मिलता है। तो आप बहुत सारे एफिलिएट चैनल से आप कोलैबोरेट कर सकते हो और जो आपका कंटेंट है उसके अकॉर्डिंग आप लिंक शेयर करो और कमीशन के थ्रू कमा सकते हो। दूसरी चीज़ जो होता है स्पॉन्सर्ड पोस्ट होता है। ये तो जब आपका फ़ैन बेस या यूज़र बेस ज़्यादा हो जाएगा तो आपको ब्रांड खुद ही अप्रोच करती है। ब्रांड यहाँ पे अप्रोच करेगी और आपको स्पॉन्सर्ड पोस्ट मिलेगा, आपको कुछ कंटेंट मिलेगा। अगर मान लो आप फैशन से रिलेटेड हो तो आपको क्लोथिंग ब्रांड अप्रोच कर रहा है, कपड़ों का ब्रांड, तो वो आपको कुछ अपने डेमो प्रोडक्ट्स दे देंगे या इस तरह से आपको प्रोडक्ट दे देंगे। तो वो डील को आप जब स्पॉन्सर करोगे तो कुछ अमाउंट आपको डायरेक्टली आप कोलैबोरेशन के थ्रू मिल सकता है, लेकिन इस पर आपके जब फॉलोअर अच्छे होंगे तभी आपको मिलेगा।
साथ ही साथ आप प्रोडक्ट प्लेसमेंट भी कर सकते हो। आप कुछ प्रोडक्ट जो है जैसे डू इट योर सेल्फ वाले आप वीडियोस बनाओ ताकि लोग कुछ सीखें। आजकल तो आप देख रहे हो लोग कुकिंग से रिलेटेड बना रहे हैं वीडियोस, उसी में आप कोलैबोरेट कर सकते हो कंपनी के साथ, या आपका खुद का कोई आपका शॉप है या खुद का कोई प्रोडक्ट है तो उससे रिलेटेड भी आप वीडियोस बना सकते हो। ओन प्रोडक्ट आप कुछ सेल कर रहे हो, आप देख सकते हो, आप चाहे बेकिंग के थ्रू या आप किसी भी तरह का आप गैजेट कुछ मैन्युफैक्चर कर रहे हो तो उससे रिलेटेड भी आप वीडियो डालोगे तो लोगों तक वो पहुंचेगा। साथ ही साथ सबसे बेस्ट वे इंस्टाग्राम में जो भी चीज़ आपको आता है उसको आप इंस्टाग्राम पे अगर आप टीच कर सकते हो लोगों को, आप अवेयरनेस कर ला सकते हो लोगों में, तो उसके थ्रू भी आप अर्निंग कर सकते हो। अगर आपका कोचिंग सेंटर है तो आप कुछ ऐसे डेली न्यूज़ या डेली लर्निंग के बारे में जो आपकी फील्ड से रिलेटेड है वो चीज़ें आप लोगों को बता सकते हो और उससे लोगों का नॉलेज जो शेयर करोगे उससे लोगों का जो है एक विजन क्लियर होगा, उनको भी नॉलेज गेन होगा, उसके थ्रू भी आप अर्निंग कर सकते हो। आपके पास लोग ज़्यादा से ज़्यादा पहुँचेंगे, आपकी ई बुक्स जो होंगी लोग खरीद सकते हैं, तो इस तरह से भी आप अर्न कर सकते हो। और सबसे बेस्ट वे है, अगर आप कोई शॉप ओनर हो या आपका खुद का कोई प्रोडक्ट है तो आप उसको एडवर्टाइज़ करो। अब एडवर्टाइज़ का ये नहीं मतलब है कि आप एडवर्टीज़मेंट चला रहे हो, आप अपने इंस्टा अकाउंट के थ्रू उस प्रोडक्ट वीडियोस को आप जो है उसके बारे में वीडियोस बनाओ, अवेयरनेस फैलाओ, अवेयरनेस आप दो लोगों को, और उसके थ्रू आपका प्रोडक्ट जब सेल होगा तो आपको कमीशन मिलेगा। अब इसमें बहुत सारी चीज़ हो सकती है। आप हो सकता है किसी ब्रांड के प्रोडक्ट सेल करते हो तो आप उस पर भी वीडियो बना सकते हो, उसके रिव्यूज़ बना सकते हो, उसके बारे में, या फ़ोटोज़ वीडियोज़ डाल सकते हो कि आपके शॉप पे वो अवेलेबल है, है ना, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपसे कनेक्ट कर पाएंगे और अगर उन्हें वो रिक्वायरमेंट होगी तो वो वहाँ से भी परचेज़ कर सकते हैं। तो आई होप आपको समझ में आया होगा कि इंस्टाग्राम के थ्रू आप कैसे मोनेटाइज कर सकते हो, कैसे अपने अकाउंट से आप पैसे कमा सकते हो। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। टिल देन मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care.